हेलो ऑल ऑफ यू, जय हिंद। कैसे हो आप सभी लोग? आई होप सब बहुत ही बढ़िया होगे। तो BSF head constable RO RM का आपका एग्ज़ाम कल परसों हो चुका है और आई होप सबका एग्ज़ाम बहुत ही बढ़िया हुआ होगा। कट ऑफ की बात देखो ऑलरेडी हम कर चुके हैं, मैंने आपको सब कुछ इसमें बताया था कि कितने लोग को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और किस कैटेगरीज कितने लोग को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, ठीक है। तो अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन आप जाकर देख सकते हो। बाकी मैं आपसे इतना ही बोलूँगा कि जनरल और ओबीसी से जिसके भी सौ नंबर के आसपास बन रहे हैं आप अपना फेज़ टू की प्रिपरेशन करते रहो, और ई डब्ल्यू एस जिसके आपके 95 के आसपास बन रहे हैं आप अपना फेज़ टू की प्रिपरेशन करते रहो। बाकी एस सी एस टी जिसके भी 90 के आसपास हैं आप अपना फेज़ टू की प्रिपरेशन करते रहो, ठीक है यार। अब देखो आपको पता है कि रिजल्ट बहुत टाइम लगने वाला नहीं है क्योंकि आपका सब कुछ दे रखा है, पाँच महीने भर्ती आपकी कंप्लीट होनी है। तो मुझे लगता है यार कि आपको मतलब बहुत टाइम वेस्ट होगा भी नहीं अगर बाई चांस अगर आपका नहीं भी आता है तो, ठीक है। बाकी अगर आपके इसके आसपास बनते हैं तो आप लोग फेज़ टू की तैयारी करते रहो। तो यहाँ पर देखो हम आपकी कुछ बातें करने वाले हैं। सबसे इंपॉर्टेंट आपका हम डिक्टेशन टेस्ट की बात करेंगे कि क्या होता है, कैसे होता है, क्या कुछ होता है, कैसे आप तैयारी कर सकते हो। उसके पहले हम फेज़ टू की जो भी आपकी कंप्लीट डिटेल सारी बात कर लेंगे, ठीक है, यानी कि क्या कुछ होने वाला है आरओ के लिए, आरएम के लिए, और डॉक्यूमेंट्स आपको क्या क्या पर रिक्वायर्ड है, ठीक है, सब कुछ बात करेंगे। और मेनली आपका डिक्टेशन की देखो हम यहाँ पर बात करने वाले हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो यहाँ पर आती रहती है। अगर देखो सबसे पहले हम बात करेंगे आपका पीएसटी या फेज़ टू कब होगा, तो आपका फेज़ टू अभी तक जो डेट दे रखी इन्होंने, और मुझे लगता है यार हो भी जाएगा, सोलह जनवरी 2023 को आपका फेज़ टू अभी तक शेड्यूल है। और मुझे उम्मीद भी यार कि इसमें कोई डाउट है नहीं, क्योंकि आपको पता है कि अभी नवंबर है, दिसंबर आपके पास पूरा है और हाफ जनवरी है, तो ईजिली करवा लेंगे। तो आप इस डेट को मान के चलो, फिजिकल की तैयारी करते रहो, वरना फिजिकल में बहुत लोग आउट हो जाएंगे, ठीक है। अगर देखो हम बात करें आपकी हाइट वगैरह की, मतलब क्या कुछ रहने वाला है, तो अगर हम बात करें आरओ के लिए तो आपके पास देखो फेज़ टू में दो चीज़ होने वाली है, जैसे आपका एयरफोर्स में होता है, एक जीडी होता है और आपका एक एसआरटी होता है और एक पीएफटी होता है। यहाँ पर भी आपके देखो दो चीज़ें होंगी आरओ के लिए। पहला आपको होगा पीएसटी, पीईटी और डॉक्यूमेंटेशन, दूसरा आपको होगा डिक्टेशन टेस्ट, ठीक है। इसको देखो अभी आपको आगे मैं एक्सप्लेन कर दूंगा, सबको आपको समझा दूंगा। डिक्टेशन टेस्ट केवल आपकी आरओ के पोस्ट के लिए है। अगर आप आरएम से हो, आपने आरएम के लिए अप्लाई किया था या आप आरएम की प्रिपरेशन कर रहे हो, तो आपका सिर्फ एक ही चीज़ होगा, वो आपका, वो आपका है पीएसटी और पीटी और डॉक्यूमेंटेशन, ठीक है। डिक्टेशन टेस्ट आरएम वालों का नहीं होगा, तो इस बात को आप ध्यान रखना। डिक्टेशन टेस्ट केवल आरओ वालों के लिए है, आरएम वालों के लिए नहीं है, ठीक है। अगर हम बात करें आपका फिजिकल स्टैंडर्ड की, तो बेसिकली आई थिंक आप सबने अप्लाई करने से पहले देखा होगा 168 हाइट बोली गई मेल के लिए और 157 हाइट बोली गई फीमेल के लिए, और 80 सेंटीमीटर आपकी मिनिमम चेस्ट होनी चाहिए और एक्सपांशन के बाद आपकी चेस्ट 85 होनी चाहिए, यानी कि मिनिमम आपका 5 सेंटीमीटर एक्सपांशन होना चाहिए चेस्ट में, ठीक है। मान लो आपकी 85 है तो एक्सपांड करने के बाद आपकी चेस्ट 90 की होनी चाहिए, ऐसा मतलब इसमें होता है। तो बेसिकली ये, ये कोई बड़ी बात नहीं, आप इजीली कर लोगे। फीमेल के लिए यहाँ पर कोई भी ऐसा डिमांड नहीं है। बाकी वेट आपकी एज और हाइट के हिसाब से होता है। आपने फिजिक्स पढ़ी, आपको पता होगा कि जो आपका वेट होता है वो सेंटर ऑफ मास पे डिपेंड करता है, तो कहीं ना कहीं जितनी हाइट होती है वेट उतना अधिक होता है, तो वेट डिपेंड करेगा आपकी एज और हाइट के हिसाब से, ठीक है, दोनों के लिए।
बाकी यहाँ पर देखो किसको किसको मतलब छूट मिल रही है हाइट में या चेस्ट में आप देख भी सकते हो, ठीक है। यहाँ पर गढ़वालीज हैं, मतलब आप देख सकते हो इन्हें, और ये आपका इसे है, ठीक है। बेसिकली ये आपका मोटा मोटा है, आप इसको ध्यान देना बस केवल। अगर हम आगे बात करेंगे आपका क्या कुछ रहने वाला है पी एस टी और पी ई टी में, तो सबसे पहले देखो आपका पी एस टी होगा, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, यानी कि आ, पहले आपका टीयर वन में, टीयर वन क्या आप बोलो पहले फेस में, आ, और वहाँ पर आपकी देखो हाइट और चेस्ट और वेट आपकी तीन चीज़ चेक किया जाएगा, ठीक है। और काफ़ी लोग देखो इसमें भी आउट हो जाते हैं, क्योंकि आपको पता है कि एग्जैक्ट सभी अपनी हाइट नहीं पता होती है, लोग अप्लाई कर देते हैं, एग्जाम भी क्वालिफाई कर लेते हैं, लेकिन हाइट में इशू हो जाता है, चेस्ट में इशू हो जाता है। बाकी आई थिंक आपका होगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपका हाइट चेक होगा, चेस्ट चेक होगा, वेट चेक होगा, मेल फीमेल दोनों का, और उसके बाद आपका होगा फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, जिसको आप पीएफटी कह सकते हो या रनिंग वगैरह कह सकते हो। बेसिकली आपको पता है कि जो आपकी रनिंग रहने वाली, थोड़ा मैं इसे जूम कर दे रहा हूँ, ठीक है। जो आपकी रनिंग रहती है वो आपकी 1600 मीटर की रेस आपकी रहेगी साढ़े छः मिनट में, और फीमेल के लिए 800 मीटर की रेस रहेगी चार मिनट में। तो रनिंग यहाँ पर ठीक ठाक काफ़ी अच्छी है, इसमें भी काफ़ी लोग आउट हो जाएंगे अगर आप रनिंग पे ध्यान नहीं दोगे तो आपका स्कोर कितना भी अच्छा हो आप यहाँ पर आउट हो सकते हो यार, ठीक है। जिसने रनिंग कभी नहीं की है उसको ये आसान लग सकता है, लेकिन जिसने रनिंग कभी नहीं की वो ग्राउंड पे उतरना आपको समझ में आ जाएगा कि इतना आसान नहीं होता है। साढ़े छः मिनट में सोलह सौ मीटर, और आप इसे क्वालिफाई कर लोगे तो आपका फिर रहेगा लॉन्ग जंप ग्यारह फीट की, और इसके लिए आपको तीन चांस दिए जाएंगे। मान लो आप पहली बार में नहीं कर पाए तो आपको दूसरा चांस भी मिलेगा ऐसे करके। फीमेल के लिए आपका हाई जंप रहेगा, सॉरी लॉन्ग जंप रहेगा तीन नौ फुट का, तीन चांस इनको मिलेंगे। और अगर हम बात करें आपका हाई जंप तो ये साढ़े तीन फीट का रहेगा, इसके लिए आपको तीन चांस तीन चांस मिलेंगे। और फीमेल का आपका हाई जंप तीन फीट का रहने वाला है, इसकी भी आपको तीन चांस मिलेंगे, ठीक है। तो ये आपका एक तरीके से हो गया आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। आप इसे क्वालिफाई कर लोगे तो सेम डे पर ही आपका डॉक्यूमेंटेशन भी होगा। डॉक्यूमेंट की बात करते हैं आप क्या क्या यहाँ पर रिक्वायर्ड है। तो सबसे पहले अगर बात करें हम तो आपका एजुकेशनल सर्टिफिकेट आपने जो भी लगाया है, आईटीआई हो गया, आपका टेन प्लस टू हो गया, जो भी आपका हो गया वो आपके पास होना चाहिए। लाइक अधिकतर लोग शायद ट्वेल्थ पास ही हो गए तो आपकी ट्वेल्थ की मार्कशीट हो गई। उसके बाद अगर आपने आईटीआई का लगाया तो आपका आईटीआई भी रिक्वायर्ड है, अगर आपने नहीं लगाया तो इसमें कोई इशू नहीं है। और आपका एज का सर्टिफिकेट, अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेट अलग से तो अच्छी बात है, बाकी यार टेंथ की मार्कशीट ही हर जगह वैलिड होती है, तो इसमें आपकी टेंथ की मार्कशीट काउंट हो जाएगी, ठीक है। अगर आप ई डब्ल्यू एस से हो तो आपको ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट चाहिए, अगर आप ओ बी सी से हो तो आर ओ के लिए यहाँ पर देखो कोई पोस्ट है नहीं ओ बी सी के लिए, तो बेसिकली आर एम के लिए केवल बोला गया। अगर आप आर एम से हो तो आपको ओबीसी का सर्टिफिकेट भी यहाँ पर अपना दिखाना पड़ेगा, और अगर आप एस सी एस टी हो तो आपको अपना सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा। और ये चीज़ें हो गई आपका एक सर्विसमैन वगैरह के लिए, ठीक है। तो मोटा मोटा वही है, जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास वही बोला गया। बाकी मैं बोलूँगा जैसे आपकी बेसिक डॉक्यूमेंट हो गया, लाइक आपकी फोटो हो गई, आपकी आधार कार्ड हो गया, ये सब तो यार आपको पता है एसेंशियल है, सब आपने लेकर जाना। ऐसा कोई भी डॉक्यूमेंट की डिमांड नहीं जो आपके पास ना हो, ठीक है। जिसके पास भी सर्टिफिकेट नहीं है अपना कैटेगरी वाला उसे बनवा लेना। और अगर आगे बात करें हम Dictation Test की, जो सबसे इंपॉर्टेंट है और सबसे अधिक लोग इसमें परेशान होंगे आई थिंक, ठीक है।
ये केवल आरओ के लिए, आरएम के लिए नहीं है। मैं आपको बता दूं, Dictation Test को हल्के मत लेना। जिसके भी आ, स्कोर थोड़े से कम बन रहे हैं टीयर वन में या आपका रिटन एग्जाम में, मैं यही बोलूँगा यार कि आप इस पर थोड़ा फोकस कर लो, आप इसमें स्कोर कर सकते हो, आप इजीली फाइनल मेरिट में आ जाओगे, ठीक है। तो आपका Dictation Test एक तरीके से सौ सौ वर्ड का होगा और पचास नंबर का होगा। और अगर हम बात करें इसके अलावा आपका एक और टेस्ट होगा जिसे हम बोलते हैं पैराग्राफ रीडिंग, तो ये सबसे ईजी होता है। अगर आप इसे क्वालिफाई कर लोगे Dictation Test को तो ये आपके लिए बहुत ही ईजी रहेगा, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। ये क्वालिफाइंग नेचर में होता है और पचास नंबर का आपका Dictation Test होगा। इसमें बेसिकली क्या होगा ना, आपको इंग्लिश में इमला बोला जाएगा, आपको इंग्लिश में पैराग्राफ बोला जाएगा, आपको उसको लिखना पड़ेगा, सौ वर्ड बोला जाएगा और सौ वर्ड का आप यानी कि आपका एक वर्ड का आई थिंक आपको आधा नंबर मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपका सौ वर्ड का आपको पचास नंबर मिलने वाला है। और अगर हम बात करें कि इसमें निगेटिव मार्किंग, तो पॉइंट फाइव की निगेटिव मार्क देखो आपका डिडक्ट होगा अगर आप एक लेटर मिस्टेक करते हो तो, और अगर आप एक पूरा वर्ड मिस्टेक करते हो तो आपका पूरा एक नंबर कट जाएगा, ठीक है। तो इसको ध्यान देना। अगर हम बात करें कि इसकी कट ऑफ कितनी रहेगी मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स, तो यूआर जनरल और ओबीसी के लिए 19 नंबर मिनिमम आपको लाना पड़ेगा। अगर आप इससे कम नंबर लाते हो Dictation Test में तो आप फेल हो जाओगे, ठीक है। और एससी एसटी को मिनिमम आपको साढ़े सोलह मार्क्स लाना पड़ेगा। अगर आप इससे कम लाते हो तो आप इसमें फेल हो जाओगे, भले आपके 170 नंबर टेस्ट में, लेकिन आप यहाँ पर फेल हो जाओगे। तो थोड़ा यार आप इस पर ध्यान दे लेना, ठीक है। अगर देखो और इसकी हम बात करें कि आपको इसको तैयारी कैसे करनी है, तो मैं तो आपको यही बोलूँगा यार कि कोई भी ढंग का पैराग्राफ उठाओ और अपने फैमिली मेम्बर किसी को थमा दो और बोलो आराम आराम से, कोई जल्दीबाजी नहीं है, बिल्कुल धीरे धीरे आपको बोलें और आप डेली लिखा करो, ठीक है। डेली ऐसे में क्या होगा ना, आपकी स्पेलिंग इंप्रूवमेंट हो जाएगी। देखो मिस्टेक आप कहाँ करोगे, मिस्टेक आप करोगे स्पेलिंग्स में और बहुत ही सिली मिस्टेक्स करोगे जो आप डेली यूज़ करते हो ना, आप इसमें भी बहुत सारी मिस्टेक करोगे। तो और एक बात मैं आपको और बोलूँगा, अगर आप व्हाट्सएप चैटिंग करते हो तो प्रयास करना कि जो आप स्पेलिंग सेंड करते हो इंग्लिश वाली, उसे आप ऑटो करेक्ट जगह खुद से टाइप करो, ठीक है यार। क्योंकि बेसिकली हर कोई क्या करता है कि ऑटो करेक्ट में अपना स्पेलिंग सही कर देता है, तो प्रयास करना आप उसकी जगह पर खुद से उसे टाइप करो। अगर बाबू बाबू है तो आप चैटिंग अच्छे से करो, ठीक है, लेकिन इससे आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। तो देखो ये मजाक था। अगर बात करें देखो प्रैक्टिस की, तो यही आपका सही तरीका रहेगा। आप यूट्यूब पे भी ऑन कर सकते हो, यूट्यूब पर आप सर्च करोगे Dictation Test तो आपको बहुत सारे सेशन मिल जाएंगे, वहाँ पर भी आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। और उसके अलावा आपके घर में कोई भी फैमिली मेम्बर हो, आपका भाई बहन माता पिता कोई भी, आप उनको दे सकते हो और आप उनसे बुलवा कर लिख सकते हो, ठीक है। आपके पास देखो सफिशियंट टाइम है, अभी आपके पास हाफ नवंबर, हाफ नवंबर के अभी दस दिन आपके पास इसमें है, पूरा दिसंबर है, हाफ जनवरी है, तो आपके पास लगभग अभी दो महीने का समय है। अगर आप इंग्लिश में बहुत भी वीक हो आपकी स्पेलिंग, तो इतने में यार अगर आप डेली एक घंटे प्रैक्टिस करोगे ना तो ईजिली आपका तैयार हो जाएगा, ठीक है। लेकिन इसके साथ साथ आप फिजिकल तैयारी करते रहना, आप फिजिकल में आउट हो जाओगे। तो Dictation Test में आपका ये होगा, पचास नंबर का होगा, सौ वर्ड होंगे आपके, एक वर्ड आपका आधे नंबर का होगा, और अगर आप एक लेटर मिस्टेक करोगे तो आपका आधा नंबर कटेगा, और आप एक पूरा वर्ड मिस्टेक कर दोगे तो आपका पूरा एक नंबर कट जाएगा।
ठीक है। और Dictation Test आपका आई थिंक सेम डे पर ही होगा, ऐसा नहीं कि आपको फिर से बुलाया जाएगा। पीएफटी क्वालिफाई करने के बाद आपका Dictation Test भी हो जाएगा। पीएफटी आपका क्वालिफाइंग रहेगा, पीएफटी में आपको कोई मार्क्स नहीं मिलने वाला है, ठीक है। और Dictation Test के बेस पर आपकी मेरिट बनेगी, तो अगर आपके कम नंबर भी हैं रिटन एग्जाम में तो आप यहाँ पर स्कोर कर लेना, ईजिली आप यार सिलेक्ट हो जाओगे, ठीक है। और इसमें यार कहीं ना कहीं देखो इंग्लिश मीडियम वालों को फ़ायदा मिल जाएगा, बाकी आप हिंदी मीडियम से हो यार तो कोई बड़ी बात नहीं, आप लोग और लेबोरियस होते हो, ठीक है। तो डेली अगर आप प्रैक्टिस करते रहोगे तो बहुत ईजिली से आप पचास में से कम से कम चालीस से पैंतालीस नंबर ला लोगे, और इतने नंबर अगर ला लोगे तो आप बहुत लोग से बहुत आगे निकल जाओगे, ठीक है। इसको हल्के मत लेना, अगर आपके सौ नंबर के ऊपर बन रहे हैं तो आप अभी से इसकी प्रैक्टिस शुरू कर दो। बाई चांस आपका एडमिट कार्ड नहीं भी आता है फेज़ टू के लिए, तब भी आपके लिए जो आपकी आगे लाइफ रहेगी ना वहाँ पर भी आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। तो Dictation Test के बारे में मैंने आई थिंक आपको सब कुछ समझा दिया है, और इसके अलावा भी कोई डाउट बचता है तो आप comment कर सकते हो, मैं रिप्लाई कर दूंगा। बाकी सब लोग फिजिकल करते रहो, और नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो चैनल को। बाकी जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, नमस्कार।